Sports से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
चलिए, गुड आफ्टरनून, आ गए हैं क्वेश्चन आंसर सेशन लेकर एज प्रॉमिस्ड। कल हमने एक टॉपिक चुना था, दरअसल दो टॉपिक्स थे। एक था World Test Championship जो शुरू हो चुकी है England और Australia के बीच पहले टेस्ट मैच के बाद, और India खेलेगा West Indies के साथ ये दो टेस्ट मैच की सीरीज। और दूसरा कल जो Ashes का टेस्ट मैच है लॉर्ड्स में, उसको लेकर। लेकिन बहुत सारे सवाल वहां से नहीं आए एज यूजुअल। सवाल कई ऐसे हैं जो आखिरी वनडे मैच भारत का कल खेला जाना उसके मुतालिक भी है, तो तमाम सवाल लेते हैं,
वो तो हम शाम में भी डिस्कस कर ही लेंगे।
शाम में भी करेंगे। कल बात ये हुई थी कि World Test Championship बड़ी अच्छी चीज़ है, 2 साल बाद इसका फाइनल खेला जाएगा, लेकिन मैंने ये कहा कि it's a sham, मतलब इतने फ्रॉड उसके रूल्स हैं, मुझे नहीं समझ आया कि आप 120 पॉइंट एक सीरीज में बांटते हैं, सीरीज जितने मर्जी मैचों की हो 120 पॉइंट उसमें मैक्सिमम है।
जी।
जैसे India वर्सेस West Indies है, जो आप जानते हैं कि एक कमज़ोर टेस्ट सीरीज गिनी जानी चाहिए, उसमें एक टेस्ट मैच जीतने के मिलेंगे आपको 60 पॉइंट, 60, 60। वहां Ashes जो दो बड़ी टीमों के बीच कांटे की टक्कर है, क्योंकि वो 5 टेस्ट मैच हैं, 120 को आप 5 से डिवाइड करेंगे तो एक टेस्ट मैच जीतने के मिलेंगे आपको सिर्फ 24 पॉइंट।
24।
यानी कि जो टीम Ashes 3-2 जीतेगी उसे मिलेंगे 72 पॉइंट, और अगर India West Indies को 2-0 हरा देती है तो India के पास होंगे 120 पॉइंट। तो मुझे ये अनॉमली समझ नहीं आई कि अगर आपने पॉइंट्स रखने तो आप टेस्ट मैचों के पॉइंट्स रखिए ना, आप होम और अवे उस तरह से बांटिए। अगर आप होम टेस्ट मैच जीतते हैं तो आपको एक्स पॉइंट मिलेंगे, अगर आप अवे टेस्ट मैच जीतते हैं तो आपको नंबर वाई पॉइंट मिलेगा।
तो यही शायद से जयदीप सरखेल का भी यही कुछ सवाल था, वो थोड़ा सा जानना चाहते थे कि what exactly is the process.
Exactly,
बस हालांकि उन्होंने इसमें लिखा हुआ है कि England इस दो साल की जो साइकिल है इसमें 24 टेस्ट मैच, मेरे ख्याल से 22 खेल रहे हैं वैसे जयदीप। England 22 खेल रही है, पाकिस्तान 13 टेस्ट मैचेस खेल रही है इस 2 साल की साइकिल में।
क्योंकि पाकिस्तान आपके साइकिल में नहीं है ना, आप जो टीमें चुन सकते हैं आपने पाकिस्तान को चुना नहीं, तो अब ये पाकिस्तान का भी कसूर है।
जी
ये तो बायलैटरल रिलेशंस हुए, bilateral relations
नहीं, it is not just Pakistan, I think Sri Lanka भी एक ऐसी टीम है जो 13 टेस्ट मैचेस ही खेल रही है और दूसरी टीम 22 टेस्ट मैचेस खेल रही है, England जैसी टीम।
जो कम टेस्ट मैचेस खेल रही है। हाँ, तो फिर ये रेगुलेशन, वही तो मैं कह रहा हूँ, अनॉमली है ना, ये भी एक अनॉमली है भाई।
बट उसमें
फिर आप सबके फिर equal number of test matches रखिए।
इसमें ICC की गलती है।
नहीं, इसमें ICC की गलती है। जब आपने World Test Championship बनाया तो एक तो आपके पॉइंट सिस्टम की बाइफर्केशन एक होना चाहिए, दूसरा फिर ये होना चाहिए ना कि सबको सब मैच मिले। वर्ल्ड कप में सबको 9-9 मैच मिलेंगे तो World Test Championship में England 22 खेलेगा इस 2 साल में और पाकिस्तान 13 खेलेगा, ये भी तो गलत है ना। तो ये ICC की एक रेगुलेशंस होनी चाहिए थी कि जो बायलैटरल ए वर्सेस बी, मतलब जो दो बोर्ड बैठेंगे कि भाई आपको ये खेलना ही खेलना है, ठीक है टीमें आप अपने हिसाब से चुनिए, लेकिन आपको खेलना तो है ही है ना।
बट प्रॉब्लम फिर वही आ जाती है, a board like India, BCCI हो गया, cricket Australia हो गया या फिर England हो गया, हम लोग चाहेंगे, मैं क्यों चाहूँगा कि मैं बांग्लादेश के साथ 5 टेस्ट मैच की सीरीज़ खेलूँ, या मैं क्यों चाहूँगा कि मैं West Indies या श्रीलंका के साथ?
England हो गया, आप नहीं, आपको पॉइंट्स चाहिए कि नहीं चाहिए? आपको पॉइंट चाहिए तो आप खेलना चाहोगे, लेकिन आपको क्राउड भी चाहिए।
नहीं, रेवेन्यू चाहिए, मुझे रेवेन्यू चाहिए।
तो रेवेन्यू तो वैसे भी आप मुझे देखिए रेवेन्यू एक्चुअली आज की तारीख में बीसीसीआई नहीं डिसाइड करेगा कि मैं हल्की टीम को खेलूं या मजबूत, वो डिसाइड करता है आपका ब्रॉडकास्टर जो ऑलरेडी आपको इतना पैसा दे चुका है।
बीसीसीआई को, cricket Australia को रेवेन्यू भी चाहिए।
अगर आप उसको हल्की हल्की सीरीज देते रहोगे वो अपना पैसा वापस मांगेगा।
एग्जैक्टली, मैं वही बोल रहा हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं होता
गेट मनी तो आप भी जानते हैं राहुल कि गेट मनी तो India में लोग टेस्ट मैच देखने जाते नहीं है, इतना गेट मनी होता नहीं है। सारा पैसा जो है वो आपके स्पॉन्सर्स और आपके टीवी राइट से आता है। तो वो उसको रेगुलेट किए बगैर आपने जल्दी में आनन फानन में वर्ल्ड Test Championship क्यों फिर लॉन्च कर दी?
क्योंकि उनको एक टेस्ट cricket का जिस हिसाब से
तो फुल प्रूफ करते ना। अगर हम और आप ये बात कर रहे हैं, हो सकता है लोग इत्तेफाक ना भी रखें, लेकिन अगर हम और आप बात कर रहे हैं तो इसमें कोई ना कोई अनॉमली तो होगी ना। मुझे तो ये वर्ल्ड Test Championship समझ नहीं आया कि किस तरह से आप ये दो दो टेस्ट मैचों की सीरीज ही खेलते रहो और आप जीतते रहो।
I think
हालांकि ये क्वेश्चन आंसर सेशन में हमने कल भी आपको कहा था, सवाल भेजने का तरीका तो बता दीजिए,
पारस, अच्छा सवाल भेजने का तरीका बहुत सिंपल है। एक हैशटैग है, #AskSportsTak,
और हर रोज ये क्वेश्चन आंसर सेशन होता है,
उस पर आपका ट्विटर हैंडल है Vikrant Gupta 73 और आपका इंस्टाग्राम है vikrant.gupta73। उसी तरह मेरा ट्विटर और इंस्टाग्राम हैंडल है रावत राहुल 9। आप उस पर हमें मैसेजेस भेज सकते हैं, अपने सवाल भेज सकते हैं, पर प्लीज़ उसमें #AskSportsTak ज़रूर लगाइएगा, क्योंकि हम सवाल फिर हम आपके वैसे ही लेते हैं।
जरूर लगाएं क्योंकि वो एग्जैक्ट।
ये जो मेरे हाथ में कागज़ हैं, ये सारे #AskSportsTak वाले पड़े हैं।
तो मेरे हिसाब से तो world test championship full proof नहीं है,
पारस सेठी आपकी बात से, क्योंकि आपने फ्रॉड शब्द का यूज़ किया, तो वो बोल रहे हैं आप जो बोल रहे थे कि वर्ल्ड Test Championship एक फ्रॉड है, I agree with you, but उन्होंने बोला I agree with you, but क्या ऐसा नहीं हो सकता है कि कोई दो टीम टेस्ट सीरीज किसी थर्ड टीम के होम ग्राउंड पर हो, ताकि जी वो सिर्फ फाइनल में होगा?
नहीं मान रहे? fraud नहीं है, चलो it's a sham, it's a sham.
पारस जी, वो सिर्फ वो लॉर्ड्स में जून 2021 में लॉर्ड्स में फाइनल खेला जाए।
लॉर्ड्स में है फाइनल 2 साल बाद। न्यूट्रल में फिर पता क्या होगा, फिर न्यूट्रल वेन्यूज में लॉजिस्टिकली बड़ा मुश्किल हो जाएगा, प्लस टेस्ट cricket का इसेंस खत्म हो जाएगा। और दूसरी बात यह है, फिर आप होम नहीं जाते हैं लोग देखने, तो न्यूट्रल कंट्री में कौन देखने जाएगा, ये एक दिक्कत रहेगी।
और अब बाय the way इस Test Championship के चलते आपने वो जो होता था ना कि अगर आपका स्लो ओवर रेट है उसमें आपके कैप्टन को पीनलाइज किया जा सकता था, बैन हो जाता था, अब वो नहीं है। अब इसमें सीधे है कि आपके पॉइंट्स डिडक्ट हो जाएंगे, एक ओवर एक पॉइंट आपका सीधे डिडक्ट हो जाएगा।
तो ये भी teams will have to be careful.
हाँ, और तो मैं और सवाल ले जाता हूँ, फटाफट थोड़े बहुत सवाल ले लेते हैं। कुछ अनुभव शाही बोल रहे हैं, sir World Test Championship is just a trial so that ICC can get more ideas of how to organise a test championship. I am sure they may have had done some mistakes while organising ICC cricket world cup in 1975. I agree with Anubhav. आप बोल सकते हैं there is a scope.
नहीं, ठीक बात है, लेकिन देखिए वर्ल्ड कप जब शुरू हुआ था 75 में और आज World Test Championship शुरू हो रही है, अनुभव थोड़ा सा इसमें फर्क है because you already travelled that road, तो आपको पता होना चाहिए। आप 2 महीने बाद कर दें या 1 साल बाद कर दें, मेरा जैसे पॉइंट सिस्टम है, अब ऐसा तो है नहीं कि कोई बैठा होगा चाय पे 15 मिनट उसने पॉइंट सिस्टम बना दिया होगा, भाई इसमें डिलिब्रेशंस रही होंगी। तो मैं इसीलिए हैरान हूँ कि जो चीज़ एंड प्रोडक्ट निकल कर आई है उसमें अभी लूप होल्स हैं, और ये आप ये मिडवे जाके ये करेक्ट नहीं कर सकते कि चलो यार हम चेंज कर देते हैं।
क्यों? क्योंकि आप इतना, हाँ नहीं, बट
ये जीएसटी नहीं है कि चलो इसका 5% कर दो, इसका 28% कर दो, ये जो हो गया वो हो गया।
क्योंकि आप बोल रहे हैं कि this should go through another review system में भी, ठीक है।
एग्जैक्टली लॉन्च होने से पहले होना चाहिए था, अब नहीं जा सकता ये।
डीआरएस देवांश रेतानी आपसे पूछ रहे हैं कि what according to you should be the point system in test championship then?
भाई आपको एक कॉमन पॉइंट रखने चाहिए टेस्ट मैच के, भले वो 25 पॉइंट हो, 30 पॉइंट हो, 40 हो, 50 हो। होम डिफरेंट रखिए, अवे डिफरेंट रखिए।
हाँ,
हाइपोथेटिकली आप एक होम टेस्ट मैच जीते हैं आपको 35 पॉइंट मिलेंगे, अगर आप अवे टेस्ट मैच जीते हैं तो आपको 45 पॉइंट मिलेंगे।
जैसे होता था।
हालांकि पहले में तो ये भी था कि आप अपने से ऊपर वाली टीम को हरा रहे हैं, नीचे वाली उसको छोड़ दीजिए, वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है, बट ये सिंपल रख दीजिए। Home test match 35 points, away test match में भी 50 पॉइंट्स और 45 पॉइंट्स, वो इस तरह से कीजिए। प्लस आप रेगुलेट कीजिए कि हर टीम टेस्ट मैचेस कितने खेल रही हैं, एक 22 खेल रहा है, एक 13 खेल रहा है, ये 9 की 9 में तो आप कवर ही नहीं कर सकते ना आप।
अब वही चीज़ है, आप देखिए England जैसी टीम जो है वो 22 टेस्ट मैच खेल रही है इस 2 साल की साइकिल में, हमने बता दिया आपको। अब वो 5 टेस्ट मैचेस खेल रहे हैं Australia के साथ, 5 टेस्ट मैचेस वो हमारे साथ भी खेलेंगे, ठीक है, England और Australia.
बिल्कुल। तो 5 टेस्ट मैच की सीरीज खेलना England को नुकसान है मेरे हिसाब से ना, क्योंकि आप एक टेस्ट मैच जीतने का 24 पॉइंट लेते हैं। India अभी खेल रहा है West Indies में, हो सकता है जो कि होना भी चाहिए, India West Indies से वापस आए 120 पॉइंट के साथ, 2 मैच आपने जीते, 60-60 मिले, 120 हो गए।
जी बिल्कुल,
तो क्वालिटी ऑफ cricket के लिहाज से आप उसको कंपैरेटिव देखते हैं, मानते हैं आप,
एंड एग्जैक्टली, एंड वही देखिए, अब उसी तरह आप देख लीजिए श्रीलंका जो है वो मेरे ख्याल से 2 बड़ी टीमों से, वो I think India से नहीं खेल रहे हैं और if I am not wrong वो England से भी नहीं खेल रहे हैं।
क्योंकि 6 टीमें आपके पास 6 टीमें।
आपको 6 टीम खेलनी है, 3 होम और 3 अवे खेलनी है, तो कुछ चीज़ें तो हैं which of course need a relook.
India को ये एडवांटेज है कि इस साइकिल में India England को India में खेलेगा, India Australia को India में खेलेगा, साउथ अफ्रीका को भी India में खेलेगा, क्योंकि आप पिछले साल तीनों को बाहर खेल कर आए हैं और आप इनको India में खेलेंगे, तो ये आपको थोड़ा एडवांटेज हो जाता है।
जी ये तो खिलाड़ी कुमार हैं, बोल रहे हैं ये World Test Championship के रूल्स मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आए, जैसे हम वही डिस्कस कर रहे थे। तो I hope खिलाड़ी आपको आपका सवाल का जवाब भी मिला होगा। और यार ये अनटाइटल्ड कौन है? मृत्युंजय मिश्रा, हम आपका सवाल ले सकते हैं। आप कोच के बारे में पूछ रहे हैं कि कौन कोच 16 तारीख को है, चीज़ें अपने आप आपको क्लियर हो जाएंगी।
क्लियर हो चुकी है वैसे।
और Abhishek Badoni, sir Ramiz Raja said that neutral umpires shouldn't be there and to improve standard of umpiring there should be local umpires who understand the turn and bounce on a pitch more than the visiting umpires.
काफी हद तक तो क्लियर हो ही चुकी हैं। नहीं, रिकी पॉन्टिंग ने भी कहा ये कि न्यूट्रल अंपायर्स नहीं होने चाहिए, but I think neutral umpires यार इतने साल से आ रहे हैं, तो आज की तारीख में न्यूट्रलिटी पे या किसी के इंटेग्रिटी पे सवाल नहीं हुआ है, क्वालिटी ऑफ अंपायरिंग पे सवाल हुआ है। ये रिकी पॉन्टिंग ने इसलिए कहा था, आप इसको समझने की कोशिश कीजिए, because Australian और English umpires are suppose to be better traditionally. तो उन्होंने कहा जी कि अगर England और Australia की सीरीज है तो यार मतलब लोकल अंपायर होना चाहिए क्योंकि वो बेहतर है। तो ये उनका एक व्यू पॉइंट है, बट मुझे लगता है कि आज की तारीख में न्यूट्रल अंपायरिंग होनी ही चाहिए, रहनी ही चाहिए।
श्रेयस अखोरे हैं, वो बोल रहे हैं what is the future of India Pakistan cricket at any level when Pakistan national captain जो है जो भी है।
नहीं, वो तो चांस ही नहीं है ना, India पाकिस्तान cricket तो बायलैटरल हो ही नहीं सकती। वही एशिया कप होगा या वही वर्ल्ड कप होगा, वर्ल्ड T20 होगा, उसी में आप एक दूसरे को खेलेंगे। उसके अलावा बायलैटरल cricket का तो
तो वर्ल्ड Test Championship में आपको लगता है हम अगर फाइनल पहुंच गए तो India पाकिस्तान हो सकता है?
बिल्कुल होगा, अगर दोनों टीमें पहुंच जाएंगी तो फिर क्यों नहीं, वो तो लॉर्ड्स में खेला जाना है ना।
चलिए शाश्वत मिश्रा, सर मेरा मत है कि Test Championship का फाइनल ही एक बेहतरीन और ऐतिहासिक मैच होगा, बाकी सब रेगुलर मैच हैं। मेरा सवाल है कि क्या यह सीरीज़ रहाणे के लिए बहुत महत्वपूर्ण होगी, क्योंकि रहाणे के भी बहुत समय से रन लगातार नहीं बना पाए West Indies series.
होगी, बिल्कुल होगी। वो Indian team के वाइस कैप्टन हैं और ये ना भूलें कि Rohit Sharma is breathing down his neck और यंगस्टर्स भी आएंगे, तो रहाणे के लिए इंपॉर्टेंट होगी, इसमें no two doubts about that. तो खैर मैं भी कुछ सवाल उठाऊं, कुछ सवाल आए हैं और मैंने क्या किया, ये ना तस्वीरें ही खींच ली थी ताकि दिक्कत ना आए।
बिल्कुल लीजिए, बिल्कुल लीजिए। अच्छा।
तो एक सवाल है शोभित गर्ग का, वो कह रहे हैं कि हम पंत पे बहुत ज़्यादा प्रेशर डाल रहे हैं, उनको हर मैच में जज करते हैं। सौरव गांगुली ने वीरेंद्र सहवाग को बैक किया था और फ्रीडम दी थी।
बट अब इतना माइक्रोस्कोप होता है यार आपके पास, इतनी आईबॉल्स होती हैं, स्पेशली वो जिस हिसाब से खेल रहे हैं टेस्ट मैच, आपको आप किसकी कोई कंपेयर नहीं कर रहा कि आप धोनी की जगह आ रहे हैं तो आप धोनी बनिए। 21 साल के हैं I think, but ये है कि हम बिल्कुल, बट आपको लगता है
नहीं, पर जज कौन कर रहा है? जज तो हम ही लोग कर रहे हैं, प्लेयर्स नहीं, उनको कप्तान या मैनेजमेंट जज नहीं कर रही। मुझे नहीं लगता कि, क्योंकि कप्तान ने उनको कहा है, बट बात ये नहीं है कि जज करने की, बात ये है कि उनको थोड़ा सा अपने आप को उसमें ढालना होगा भाई, थोड़ी सी जिम्मेदारी दिखानी होगी। आकाश सिंह ने भेजा है, इन्होंने भी इंस्टाग्राम पे मुझे vikrant.gupta73 पे भेजा, वो कह रहे हैं कि जोफ्रा आर्चर जिस तरह T20 और वर्ल्ड में ODIs में सक्सेसफुल हैं, क्या टेस्ट मैचेस में होंगे?
यार, मतलब जिस पेस से वो डालते हैं, हाइट है उनकी। जस्टिन लैंगर का ये है कि हम उनको वेयर आउट करेंगे, हम उनको लंबा, मतलब उनको हम टायर कर देंगे कि क्योंकि देखना होगा कि क्या वो टेस्ट मैच में उतना अपने आप को लास्ट कर पाते हैं, क्या वो लंबे स्पेल्स डाल सकते हैं, तो वो है। बट मुझे लगता है जोफ्रा आर्चर के आने से स्टीव स्मिथ या फिर ऑस्ट्रेलियन कैंप में थोड़ी बहुत हलचल होगी और वो स्लोप पे डालें और मतलब लॉर्ड्स में।
नया बॉल तो यार मतलब उनके पास एबिलिटी है ना, और लॉर्ड्स में है मतलब टेस्ट मैच, वहां पे तो वैसे ही गेंदबाजों को मदद मिलती है। द अजीज पूछ रहे हैं कि India को एक अच्छा बैटिंग कोच चाहिए, कौन होने चाहिए आपके लिहाज से?
आपको लगता है इसमें कोई दो राय है? बट बस प्रॉब्लम यह है कि क्या वो अप्लाई या
मुझे लगता है संजय बांगर को ये चेंज करेंगे।
बट नहीं, अच्छा कोच जो है उसमें पहला नाम एक ही आता है सीधे सीधे, राहुल द्रविड़ का।
किसका? नहीं वो तो है नहीं ना।
मैं वही बोल रहा हूँ,
सपोर्ट स्टाफ में प्रवीण आमरे का क्या चांस लगता है आपको बैटिंग कोच?
मेरे हिसाब से ऑप्शन बुरे नहीं है, बुरे क्या बहुत अच्छे हैं। और अजिंक्य रहाणे का ट्रांसफॉर्मेशन सब कुछ लेके, बट ये है और बॉम्बे है, रवि शास्त्री, हाँ रवि शास्त्री शायद।
प्रवीण आमरे हो सकते हैं। जीत पूछ रहे हैं कि केएल राहुल को नंबर 4 पर क्यों नहीं खिलाया जा रहा है वनडे में? वो तो वर्ल्ड कप में आप नंबर 4 ही लेकर गए थे उनको।
बट ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर को बोला आपके कप्तान ने परसों कि भाई वही खेलेंगे फिलहाल तो, मतलब ऐसा नहीं कि वो ही खेलेंगे, but they will be their priority.
Sutanu है, अमेजिंग सुतानु, वो कह रहे हैं कि ये टोरंटो से हैं और वो कह रहे हैं कि वर्ल्ड कप India में खेला जाना है तो India एक स्पिनिंग ऑलराउंडर को बैक क्यों नहीं करता, अभी से ग्रूम क्यों नहीं करता 2023।
Kedar Jadhav you mean?
हाँ, वो केदार की बात भी कर रहे हैं और विजय शंकर के लिहाज से वो कह रहे हैं कि आप केदार जाधव को बैक कीजिए।
किया जा सकता है I think. Yuvraj Singh वाले रोल के लिए शायद से वो बोल रहे हैं, युवराज सिंह ने जो रोल किया था 2011 में, बट फिलहाल
नहीं, बट अगर कोई ऑलराउंडर आए तो सही, अभी तो बात है ही नहीं ना, आपके पास ऑलराउंडर ही नहीं है कोई। स्पिनिंग और वो मीडियम पेस छोड़ दीजिए, ऑलराउंडर ही नहीं है। राजेश का सवाल आया कि वो चाहते हैं कि हम एक 25 यंग प्लेयरों पे एक वीडियो बनाएं जो 2025 तक, 2025 के इर्द गिर्द भारत के लिए खेलने के लिए तैयार हो, मतलब वो 6 साल का एक तरह से विजन हो। अच्छा आइडिया है ये, और आपको 16, 17, 18 साल के लड़कों को अभी से चुनना होगा और उन पर काम करना होगा। ये बड़ी टीमें, ये बड़े मुल्क ये करते हैं, जूनियर cricket से प्लेयर्स को टैप करते हैं। और अभी देखिए आपका जो एनसीए का सिस्टम है, India में भी ये चीज़ें होती हैं। आप देखिए शुभमन गिल को पकड़ा ही ना उन्होंने यंग।
जी।
निशांत शर्मा कह रहे हैं कि एबी डिविलियर्स और विराट कोहली में who is better, ज़्यादा वर्सेटाइल कौन है? और वो कह रहे हैं कि एबीडी बेटर है विराट से क्योंकि उनकी स्ट्राइक रेट 100 से ज़्यादा। नहीं आए, मैं इत्तेफाक नहीं रखूंगा सर। विराट कोहली की लॉन्जिविटी देखिए आप अक्रॉस फॉर्मेट्स और मैचेस, हालांकि ठीक है कुछ एक बड़े मैचों में उन्होंने भी रन नहीं बनाए, लेकिन फैक्ट ये है कि आप ICC टूर्नामेंट्स अगर आप देखें तो आमतौर पर एबी डिविलियर्स के बड़े मैचों में रन बिल्कुल भी नहीं होते।
और मैचेस किसने ज़्यादा जिताए हैं?
तो मेरे ख्याल से अगर आप लॉन्जिविटी भी देखें, विराट कोहली एबी डिविलियर्स से बेहतर है। निखिल सिंह का एक सवाल है कि कुलचा का मैजिक क्या एंड हो चुका है?
नहीं, मुझे तो नहीं लगता। I think team बस ट्राई कर रही है कि आपके पास ऑप्शंस क्या हैं, बट डेफिनेटली। और कुलदीप यादव ने यार कल दो अच्छे मौके पे विकेट लिए थे, हालांकि जो उनकी एक विकेट थी वो जो छोटी बॉल जो विराट ने सिंगल हैंडेडली कैच कर ली थी, बट ये है कि I think उनको कॉन्फिडेंस मिला होगा। पहले मैच में पूरा नहीं हुआ, पर उन्होंने क्रिस गेल को सेटअप किया, उसके बाद उनकी विकेट निकाली। पिछले मैच में भी हालांकि 59 दिए, बट दो विकेटें ली, वो उनके कॉन्फिडेंस को मेरे को लगता है थोड़ा तो हेल्प करेगा डेफिनेटली।
परमार ने एक सवाल किया और आपने कल जो हमने क्वेश्चन आंसर सेशन नहीं, कल जो एजेंडा किया था उसमें एक्चुअली थोड़ा सा मुझे लगता है स्पोर्ट्स तक के व्यूअर्स को एक गलतफहमी हो गई। जब आप बात कर रहे थे सचिन विराट की, तो आपने पूछा था कि जब सचिन खेलते थे, नहीं आपने कहा था कि ऑल टाइम अगर हम वनडे टीम चुने तो दो स्पिनर्स कौन होंगे, लोगों ने कहा मुरलीधरन और शेन वॉर्न, वो जो सचिन के ज़माने में खेले थे। फिर फास्ट बॉलर्स की बात हुई, वसीम अकरम, मैग्रा। तो शायद लोगों को ये लगना शुरू हो गया है कि हम ये कह रहे हैं कि विराट कोहली ऑल टाइम में नहीं होंगे। सिर्फ एक रेफरेंस पॉइंट ये था कि सचिन ने जिन बॉलर्स को खेला वो शायद इतिहास में ज़्यादा बड़े नाम हैं। मैं ये नहीं कि आज की तारीख, अब हो सकता है आज की तारीख में भी कोई आए, तो ये विराट को छोटा दिखाने के लिए नहीं था। और ना ही मैं, अगर आप <laughs> कोई भी अगर वनडे की ऑल टाइम चुनेगा उसमें विराट कोहली भी होंगे।
बिल्कुल।
एक और बड़ा अच्छा पॉइंट है, मैं नाम भूल रहा हूँ, किसी ने भेजा है, किन्होंने भेजा है मैं भूल गया। वो कह रहे हैं कि लेकिन अगर आप उस वक्त बेहतर फील्डिंग की बैटिंग बॉलिंग की बात कर रहे हैं तो विराट को बेटर फील्डिंग भी मिल रही है। मतलब आज की तारीख में फील्डिंग स्टैंडर्ड्स भी बहुत अच्छे हैं।
नहीं नहीं, इसमें विराट की कोई गलती नहीं है। मैं तो बोल रहा हूँ विराट किसी भी एरा में आए होते, किसी भी एरा में आए होते, वो एक बेहतरीन बल्लेबाज होते, इसमें कोई डाउट नहीं है। सचिन मुझसे बेसिकली सवाल ये पूछ, बिल्कुल, और देखिए वो है, आप डिफेंस के लिए आप बहुत चीज़ें बोल सकते हैं।
रूल्स भी लेकिन बदले हैं वनडे cricket के, मोर बैट्समैन फ्रेंडली हुआ है।
मैं वो देखते हैं हम कल ही मैं क्रिस गेल की कुछ पारी, ग्राउंड्स छोटे हो गए हैं, रूल्स वो है, इसमें विराट की क्या गलती है, वो तो अपना काम कर रहे हैं।
नहीं, और विराट ही रन बना रहे हैं ना, बाकी तो कोई नहीं बना रहा।
एग्जैक्टली।
ऐसा भी नहीं है कि दुनिया में कोई और रन बना रहा है।
विराट आज की डेट में अक्रॉस फॉर्मेट्स
तो ऐसा मत समझिए कि विराट पे वो कोई पॉइंट था।
जी
डिलन ने सवाल पूछा कि क्या स्टीव स्मिथ सचिन के टेस्ट शतकों का रिकॉर्ड तोड़ सकते हैं?
25 हुए ना उनके, 24 हुए, 25।
25, 26 हो गए ना, इनफैक्ट दो बनाए ना उन्होंने। मुश्किल है मेरे हिसाब से तो नहीं,
यार आप पता है कितने, आप 24 2500 और बोल रहे हैं और तकरीबन सेम एज है स्टीव स्मिथ और विराट कोहली की। जब आप ये बोल रहे हैं कि आपको लगता है कि विराट कोहली शायद से वो 51 सेंचुरीज का रिकॉर्ड ना पहुंच पाए, तो स्टीव स्मिथ क्यों पहुंच जाएंगे?
मुझे मुश्किल लगता है। मिथुन है, the hitman मिथुन, वो कह रहे हैं कि रोहित को टेस्ट में ओपन कराना चाहिए।
करा दीजिए मिथुन जी। बट ये है कि आप मयंक अग्रवाल और केएल राहुल ने क्या गलती करी है कि उनको आप हटा देंगे?
लिहाज से मतलब मैं it is so very unfair जो रोहित शर्मा ने खुद किया है अपने आप के लिए, इतने बड़े टैलेंट होके वो अगर उस टेस्ट टीम में नहीं है, मतलब इसमें मैं अपने आप को नहीं ब्लेम करूंगा, सिलेक्टर्स को नहीं ब्लेम करूंगा, किसी और को नहीं ब्लेम करूंगा, मैं सिर्फ और सिर्फ रोहित शर्मा को करूंगा, क्योंकि मुझे लगता है कि वो टेस्ट cricket में बहुत बेहतरीन बल्लेबाज बन सकते थे।
सही बात है, प्लेयर हो। अमन वर्मा पूछ रहे हैं आपसे कि इतनी देर से आपने उनका सवाल नहीं लिया, लेकिन आज ले लीजिए।
अमन वर्मा,
वो कह रहे हैं विराट की कप्तानी को आप कैसे देखते हैं अक्रॉस फॉर्मेट्स?
वही जैसे जो हमेशा से बोला जा रहा है, work in progress।
क्या Work in progress अभी, मतलब जज मत कीजिए, थोड़ा और वक्त दीजिए।
हालांकि मुझे लगता है कि वर्ल्ड कप में उन्होंने कप्तानी अच्छी करी थी, और इसीलिए मैं बोल रहा था जो 4 सेमीफाइनलिस्ट हम पहुंचे थे वर्ल्ड कप में, वो 4 सबसे अच्छे कप्तान ही पहुंचे थे। उसके बाद 3 बेहतरीन कप्तान थे आपके, एरन फिंच, केन विलियमसन और ऑइन मॉर्गन, और उसमें से सबसे बेहतरीन कप्तान शायद से सेकंड आया, बट बेस्ट
नवाब असगर साहब ने सऊदी अरेबिया से स्पोर्ट्स तक के व्यूअर्स को ईद और रक्षाबंधन की मुबारकबाद भेजी है, और वो कह रहे हैं कि ये West Indies और India के मैचेस बड़े बोरिंग हो रहे हैं, तो क्या टेस्ट मैचेस में थोड़ा मज़ा आएगा?
अरे West Indies के आपको लगता है
हाँ, मैं आपसे पूछ रहा हूँ।
थोड़ा मेरे को लग रहा है ज़्यादा आ जाना चाहिए इंटरेस्ट, इससे तो बेटर हो जाएगा I guess.
<laughs> होना चाहिए यार, वाकई होना।
कल एक टेस्ट, कल एक ओडीआई होगा, होपफुली भारत मोस्ट लाइकली जीतना चाहिए जिस हिसाब से ये है। मैं तो मतलब आप इनको कुछ भी टारगेट दे दो, मुझे लग रहा है कि West Indies में दिखी वो स्पार्क नहीं दिख रहा है। क्रिस गेल को आपको लगता है एक अलग फॉर्मूले से आना चाहिए
नहीं, वो अलग फॉर्मूला से ही आना चाहिए, सी बॉल हिट बॉल, लेकिन क्रिस गेल इसके बाद और cricket भी नहीं खिलाना चाहिए,
ना इस मैच में, आखिरी मैच साइन ऑफ कैसे करें, वो खेलेंगे भी नहीं इसके बाद।
ऐसे ही आना चाहिए। हाँ, वो उनको आना वैसे ही चाहिए कि ये जो आजकल वो नया तरीका है ना, वो फंस क्योंकि पैर नहीं चलते ना, आप बैट चलाते रहो, अब पैर नहीं चलेंगे उनके, तो वो फंस जाते हैं वहाँ पे।
और ऊपर से कि मैं देख लूं उसके बाद मैं करूंगा, I think वो फॉर्मूला उनका थोड़ा सा।
वो एक अच्छा बॉल लिखा होता है ना। तो चलिए आज के लिए इतना ही। क्वेश्चन आंसर सेशन हर रोज़ होता है जी। आप इंस्टाग्राम और ट्विटर के जरिए हमें सवाल भेजते हैं। आस्क स्पोर्ट्स तक हैशटैग, Vikrant Gupta 73 ट्विटर है, vikrant.gupta73 Instagram है, फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। रावत राहुल 9 ट्विटर है और रावत राहुल 9 ही इनका इंस्टाग्राम भी है, वहां पर भी फॉलो और सब्सक्राइब कीजिए। बट आस्क स्पोर्ट्स तक हैशटैग के साथ सवाल भेजिए। अब आपसे मुलाकात शाम को।